नमस्कार, आप सबको हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं उड़ीसा की एक पिठा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और वो है Manda Pitha. इसे बनाने के लिए हमें ग्रेटेड कोकोनट चाहिए, चीनी चाहिए, पाँच स्पून लिया है मैंने, थोड़ी सी इलायची पाउडर लिया है और हाफ कप रावा या सूजी लिए हूँ। कप सूजी के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ मैंने एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है। अब उसमें मैं जो डेढ़ कप पानी लिया था उसे डाल रही हूँ। उसे थोड़ी बॉयल होने के लिए देती हूँ। अब मैं पानी में दो स्पून चीनी डाल रही हूँ और आधा स्पून नमक भी डाल रही हूँ और जो इलायची के पाउडर रखी थी उसे भी थोड़ी सी डाल रही हूँ, थोड़ा अच्छा स्मेल आने के लिए। पानी बॉयल होने के बाद हम इसमें थोड़ी थोड़ी करके सूजी डालेंगे और उसे स्टर करेंगे। अगर स्टर नहीं करेंगे तो इसमें लम्स बन जाएगा। सूजी से पानी ख़त्म होने तक हमें इसे कुक करना है। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा सूजी से पानी ख़त्म हो गया है और इसका एक पेस्ट या डो बनकर भी रेडी हो गया है। हम इसे ठंडा होने के लिए कुछ समय के लिए छोड़ देंगे। यहाँ मैंने और एक कढ़ाई ली हूँ और उसमें मैं अब जो ग्रेटेड कोकोनट रखी थी उसे डालूँगी और कुछ समय के लिए उसे फ्राई करूँगी। अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ और जो इलायची का पाउडर रखी थी उसे भी डाल रही हूँ। कोकोनट का कलर चेंज होने तक हमें इसे फ्राई करना है। यहाँ मैंने सूजी का जो डो बना कर रखी थी उसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा करने के लिए रख दिया है। यह अब ठंडा भी हो गया है। अब हम हाथ में थोड़ा सा पानी लगाकर उसे एक अच्छा सा डो बनाएंगे। अब हम फिर से हाथ में थोड़ा सा पानी लगाकर इसका, इससे एक थोड़ा सा पोर्शन लेके इसका एक बॉल बनाना है हमें। बॉल बनाने के बाद हम इसका सेंटर में एक छोटा सा होल बनाएंगे। होल में हम जो पहले से कोकोनट को फ्राइड करके रखे थे उसको इस होल में रख के इसका साइड्स को क्लोज कर देंगे।
साइड्स को क्लोज करने के बाद हमें इसे फिर से राउंड शेप देना है। इसी तरह हमें सारी सूजी का डो से ऐसे Manda Pitha बनाना है। मेरा सारी Manda Pitha बनकर तैयार है। मैंने हाफ कप सूजी से करीब पंद्रह Manda Pitha बनाई हूँ। आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए और कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। जो हमारे चैनल में नए हैं वो भी सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल का आइकन है उसे भी दबा दीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ और नई रेसिपी के साथ। तब के लिए bye bye, take care, thanks for watching.